नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता है Galwan Valley का जो इंसिडेंस हुआ था 2020 में, इसको लेकर बहुत दुखद घटना आई थी। 20 हमारे जो जवान हैं वो वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो इसको तो भारत ने एक्सेप्ट कर लिया था एक दो दिन के अंदर ही, लेकिन चाइना के द्वारा इसको एक्सेप्ट करने में एक साल लग गए थे। एक साल के बाद इन्होंने बताया था कि हमारे चार जवान यहाँ पर मारे गए हैं, चाइना ने बोला था। और अब यहाँ पर खबर आ रही है कि 42 चाइनीज soldiers, देखिए इसकी आशंका काफी पहले से थी कि चाइनीज soldiers की जो मृत्यु है वो बड़े मात्रा में हुई है, क्योंकि यहां पर आर्मी ने क्लियरली कहा था कि हमारे जो जवान हैं उन्होंने डट कर फाइट किया है चाइना के खिलाफ। और अब यहां पर आप देख सकते हो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एक रिपोर्ट आ रहा है, ये आप देख पाएंगे 42 Chinese soldiers not 4 killed in Galwan claims report. तो इसको डिटेल से समझेंगे और पूरा जो सिनेरियो था उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज जो हैं वो मिल जाया करेंगे। चलिए सबसे पहले हम देखेंगे एग्जैक्टली अब ये हो क्या रहा है। देखिए ऑस्ट्रेलिया के अंदर एक इन्वेस्टिगेटिव न्यूज़पेपर है जिसका नाम है क्लैक्सॉन, द क्लैक्सॉन करके एक इन्वेस्टिगेटिव न्यूज़पेपर है। जैसे कि आपने कई बार भारत में भी कुछ मैगजीन्स जो हैं किसी प्रकार का इन्वेस्टिगेशंस वगैरह लेकर आती हैं, वैसे ही ऑस्ट्रेलिया के अंदर ये है। और यहां पर इनका ये कहना है कॉन्ट्ररी टू बीजिंग्स क्लेम, जिस प्रकार से चाइना हमेशा से क्लेम करता आ रहा है कि उसके चार जवान ही यहां पर मारे गए थे, उसके खिलाफ यहां पर रिवील ये हो रहा है कि 42 soldiers एटलीस्ट यहां पर चाइना के मारे गए हैं। ये जून 2020 का इंसिडेंट था, याद रखिएगा। और इसमें यह भी खबर आई है कि जो फास्ट फ्लोइंग गलवान रिवर था उसमें यहां पर उनके जो जवान हैं वो यहां पर ड्राउन हो गए थे, मतलब कि डूबने से मृत्यु हो गई थी। देखिए थोड़ा सा मैं आपको जो पूरा सिनेरियो था उस समय का बताने की कोशिश करता हूं। जैसा कि आपको याद होगा कि ये पूरा ईस्टर्न लद्दाख के अंदर हमें देखने को मिलता है और ये भी पता होगा कि ये वाला जो लाइन है एलएसी जिसको कहते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ये वाला पूरा अक्साई चीन का एरिया 1962 के वॉर में चाइना ने हमसे ले लिया था गलत तरीके से। तो यहां पर क्या है कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की कोशिश कर रहे थे लंबे समय से, और ये आपको देख रहा होगा डीएसडीबीओ रोड जो है वो बनाया गया था ताकि जो लेह है, जो कैपिटल है यहां पर, इसको कनेक्ट किया जाए दौलत बेग ओल्डी के साथ, और इसी को बोला गया डीएसडीबीओ रोड। तो ये जो रोड बनाया जा रहा था उसी के जस्ट राइट साइड में यहां पर आपको कुछ Galwan Valley देखने को मिलेगा। अब मैं आपको आगे दिखाता हूं, ये जो रोड जा रही है ऊपर दौलत बेग ओल्डी की तरफ, इसके राइट साइड में अब आप यहां पर देखिए, ध्यान रखिएगा यहां पर ये श्योक रिवर है, ठीक है, और यहां से ये गलवान रिवर आ रही है जो कि यहां पर मिल जाती है श्योक रिवर में। तो इसी के जस्ट राइट साइड में आप देखेंगे तो Galwan Valley पूरा देखने को मिलेगा। और अक्सर आप पीपी फोर्टीन के बारे में सुनते होंगे, दैट इज पेट्रोलिंग पॉइंट कहा जाता है। तो ये एक तरह का पॉइंट है जहां पर हमारी तरफ से भी जो जवान है वो यहां पर आते हैं, चेक करते हैं कि चाइना की तरफ से कोई गतिविधि तो नहीं हो रही है। चाइना की तरफ से भी जो उनकी सेना है वो लोग भेजते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि कुछ गलत तो नहीं हो रहा है। तो जो जून 2020 में इंसिडेंस हुआ था वो बेसिकली आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। कोविड का दौर चल रहा था, आपको याद होगा, पूरा विश्व जो है यहाँ पर कोविड को कहीं ना कहीं देखने में, संभालने में लगा हुआ था ताकि चीजें बहुत गड़बड़ ना हो, लॉकडाउन लगा हुआ था। लेकिन उसी बीच जो चाइना का प्रोपेगेंडा है कहीं ना कहीं डाइवर्ट करने के लिए, क्योंकि सब लोग चाइना को कोस रहे थे उस समय, आपको याद हो, तो उस ना उसमें देखा जा रहा था कि कहीं ना कहीं डाइवर्ट करने के लिए ये पूरा इंसिडेंस किया जा रहा है। और ये पीपी फोर्टीन के पास ही जो फ्लैश पॉइंट है, गलवान फ्लैश पॉइंट, वो हमें देखने को मिलता है। और वहीं पर अगर आप देखोगे ये जो रिवर है Galwan Valley, जो गलवान रिवर है वो बह रही थी, बहुत फास्ट फ्लोइंग रिवर है और टेम्परेचर जीरो से भी कम होता है, लेकिन फास्ट फ्लोइंग रिवर है। और यहां पर आप देख सकते हो बड़े बड़े पर्वत जैसे बने हुए हैं। तो कुछ रिपोर्ट आई कि यहां पर गिर जाने की वजह से, डूबने की वजह से बहुत सारे जवानों की मृत्यु हुई थी, लेकिन चाइना इसको मान नहीं रहा था। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो ये जो पूरा रिपोर्ट लाया गया है द क्लैक्सॉन के द्वारा, इसका नाम दिया गया है गलवान डिकोडेड, और उसके अंदर उन्होंने कहा है कि जो group of social media researchers हैं उन्होंने यहां पर इसको प्रिपेयर किया। मैं आपको और इसके आगे बारे में बताऊंगा, लेकिन इसके पहले आप समझिए कि इंपॉर्टेंट क्यों है। इंपॉर्टेंट इसीलिए है कि भारत ने तो एक्सेप्ट कर लिया था कि हमारे जो 20 जवान हैं वो वीर गति को प्राप्त हुए थे, लेकिन जहां तक चाइना की बात है, चाइना ने एक साल के बाद फरवरी 2021 में आप कह सकते हो उसके आसपास एक्नॉलेज किया था कि चार चाइनीज मिलिट्री जो ऑफिसर्स हैं और जो soldiers हैं वो उनकी मृत्यु हुई थी। इनके नाम आप देख सकते हो 33 इयर्स, 24 इयर्स, 24 इयर्स, फिर 18 इयर्स। तो ये चार जवान की मृत्यु हुई थी। लेकिन ज्यादातर बिलीव यही किया जा रहा था कि बड़े मात्रा में कैजुअलिटीज हुई हैं चाइना की, जो कि वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। लेकिन यहां पर मैं एक पर्सन का नाम लेना चाहता हूं। चाइना का ये कमांडिंग ऑफिसर था, मतलब कि जो टुकड़ी वहां पर गई थी जिसके साथ क्लैश हुआ था, उसका जो कमांडिंग ऑफिसर था चाइना की तरफ से, शी फैबाओ, ठीक है, 41 इयर्स का है ये, उसको भी बहुत बुरा इंजरी हुआ था, ठीक है, जो मेन कमांडिंग ऑफिसर है। तो लास्ट फरवरी में यहां पर इनफैक्ट रशिया का भी एक न्यूज एजेंसी है, उस न्यूज एजेंसी ने भी क्लेम किया था कि 45 चाइनीज soldiers की मृत्यु हुई थी। ये मैं एक साल पहले की बात कर रहा हूं, लेकिन वापस से यहां पर एक ऑस्ट्रेलिया का जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है उनके द्वारा इसको लाया गया है। तो फर्दर इस फाइंडिंग्स में क्या-क्या बोला गया है, देखिए, एक तो इसके अंदर यह बताया जा रहा है कि ये जो भी फाइंडिंग्स है वो आपको जो अननेम्ड रिसर्चर्स हैं और जो मेनलैंड चाइना के अंदर ब्लॉगर्स हैं, सो, सोशल मीडिया जो रिसर्चर्स हुआ करते हैं, ब्लॉगर्स हुआ करते हैं, उनके द्वारा ये फाइंडिंग्स आई हैं और उसको इंडिपेंडेंट तरीके से जो ऑस्ट्रेलिया का ये न्यूज़पेपर है उन्होंने यहां पर उसकी जांच की है और इसमें साफ पता चलता है कि चाइना soldiers की जो बड़े मात्रा में कैजुअलिटीज हैं वो हुई हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा यहां पर जो रिसर्चर्स हैं वो अपना नाम नहीं ले सकते। इस न्यूज़पेपर में यह भी बोला गया कि उनका नाम गुप्त रखा गया है क्योंकि उन्होंने आ, नाम को देने से डिक्लाइन कर दिया। और जाहिर सी बात है कि चाइना के लोग हैं और वही लोग अपना नाम रिवील कर देंगे तो क्या आपको लगता है कि क्या वो कल पाए जाएंगे चाइना के अंदर? नहीं रहेंगे, अचानक से गायब हो जाएंगे। तो इसी की वजह से ये आपको नाम देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन इन सोशल मीडिया रिसर्चर्स के द्वारा जो भी कुछ प्रोवाइड किया गया था उसको इंडिपेंडेंट तरीके से यहां पर ऑस्ट्रेलिया के न्यूज़पेपर ने जांच की और इसमें साफ पता चला, जो भी प्रूफ वगैरह था उससे साफ पता चला कि कैजुअलिटीज ज्यादा हुई हैं। फर्दर यहां पर यह भी बताया गया है कि बीजिंग ने किस प्रकार से बड़ी मात्रा में जो पूरा बैटल है उसके डिस्कशन को साइलेंस कर दिया चाइना के अंदर, क्योंकि बार बार बात चल रही थी ना कि चाइना के अंदर इतने लोग मारे गए, पहले तो वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था, हमारे तो कोई नहीं मारे गए, लेकिन ये जो डिस्कशन था उसको पूरी तरह से कोई भी रिपोर्ट आ रहा था उसको वो हटा दे रहा था। और ध्यान रखिएगा ये जो पूरा इंसिडेंट था वो इतना इंपॉर्टेंट इसलिए भी था क्योंकि 40 साल के बाद 1962 को वॉर के बाद सबसे बड़ा इंसिडेंट हमा, हमारे सामने ये देखने को मिलता है। सॉरी 1979-80 में भी हुआ था, वो आपका सिक्किम की तरफ से हुआ था, उसके बाद से ये सबसे बड़ा जो इंसिडेंट्स है वो हमें देखने को मिला। इसके अलावा यहाँ पर इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि कई सारे जो नॉर्म्स हैं उसका भी उल्लंघन किया चाइना ने उस समय जब ये पूरा Galwan clash चला था। और इस रिपोर्ट में एक यूजर है वीबो, आपको पता होगा वहां पर जो ट्विटर का ही ऑल्टरनेटिव है जो लाया गया है, वहां पर क्वैंग करके एक पर्सन है जिसने क्लेम किया कि उसने उस एरिया में सर्व किया है उस पर्सन ने, और वहां पर उसने बताया कि सबसे पहले तो चाइनीज आर्मी ने गलत तरीके से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बिल्ड करने की कोशिश की थी। बफर जोन, बफर जोन ऐसा होता है कि यहां पर आप कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड नहीं कर सकते, लेकिन चाइना ने गलत तरीके से यहां पर नॉर्म्स का उल्लंघन करते हुए एक प्रकार से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बिल्ड करने की कोशिश की और म्यूचुअल एग्रीमेंट को वायलेट किया एक प्रकार से, और इसी की वजह से यहां पर ये जो पूरा टेंशन है वो देखने को मिला था। और अप्रैल महीने से ही वो पेट्रोलिंग कर रहा था, पेट्रोलिंग कर रहे थे, अपने पेट्रोलिंग जो एरिया है उसको बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे चाइनीज soldiers, और इसी को रोका गया था भारतीय सेना के द्वारा, और इसी की वजह से आप कह सकते हैं ये पूरा क्लैश हुआ था। यहां पर यह भी बताया गया कि उन्होंने अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है तो उसको तो हटाया नहीं, लेकिन भारत की तरफ से जो ब्रिज मैंने आपको दिखाया था ना अभी जस्ट मैप में कि भारत का जो गलवान रिवर है वहां पर हमने ब्रिज बनाया था ताकि आसानी से थोड़ा सा क्रॉस किया जा सके, तो हमारे ब्रिज को ही वहां पर उन्होंने तोड़ दिया। फिर आगे चलकर वो बात अलग है कि हमने वापस से उसको बिल्ड कर लिया है, लेकिन ये बेसिकली खबर यही आती है इस रिपोर्ट के आधार पर भी कि उन्होंने खुद का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की कोशिश की और हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को यहां पर तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। तो ये तो पूरा रिपोर्ट हो गया। अब इसका प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में सिग्निफिकेंस देखोगे, अभी मैंने आपको बताया था ये जो उसका कमांडिंग ऑफिसर था जो कि बैडली इंजर्ड हुआ था शी पवाओ, उसको अब क्या किया है चाइना ने, जो बीजिंग 2022 विंटर ओलंपिक्स हो रहा है उसको वहां पर टॉर्च बेरर बना दिया है। तो तीन दिन ये जो पूरा टॉर्च बेरर है, बेसिकली अगर आप देखोगे कोई भी गेम वगैरह स्पेशल गेम्स बिगिन होते हैं तो वहां पर टॉर्च बेरर होता है और उसमें जो कोई फेमस पर्सनालिटी, कोई बड़ा स्पोर्ट्स पर्सन, उसको ये दिया जाता है। लेकिन कहीं ना कहीं चाइना ने ओलंपिक्स जैसे बड़े खेलों में भी यहां पर पॉलिटिकल स्टेटमेंट देने की कोशिश की है, एक प्रकार से यहां पर दिखाने की कोशिश की है और, और नेशनलिज्म जैसा भावना आप कह सकते हो ना, वो यहां पर ला रहा है चाइना अपने लोगों के सामने, और ये आपको देखने को मिलेगा। ये कल ही खबर आई थी इसके बारे में, I am sure कि आपने इसको सुना होगा। तो ये वही है जो कि बैडली इंजर्ड हुआ था, उसको टॉर्च बेयरर यहां पर चाइना ने बना दिया। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको यह बता दूं कि जो ये इंसिडेंट हुआ ना उसको बहुत बड़ा धक्का लगा था चाइना को। इनफैक्ट आगे चलकर पैंगोंग सो जो लेक है वहां पर भी ये पूरा इंसिडेंट हुआ था, अगर आपको याद हो अच्छे से। ये जो पैंगोंग सो वाला एरिया है, यहाँ पर चाइना की जो आर्मी है वो फोर्थ फोर्थ फिंगर तक आ गई थी और यहां पर आने के बाद फिर उसको पीछे हटना पड़ा था। क्यों? क्योंकि भारतीय सेना ने यहां पर बेसिकली क्या किया था, जो सदर्न वाला पार्ट है इसका, यहां पर ब्लैक टॉप और जो कैलाश रेंज, उसको हमने एक्वायर कर लिया था और उसके पास हमारे पास एडवांटेज आ गया था, चाइना की आर्मी यहां तक पहुंच नहीं पाई और उसको पीछे हटना पड़ा फाइनली। लेकिन ये समझ रखते हुए रिसेंटली इन्होंने क्या किया है, चाइना की आर्मी ने पैंगोंग सो पर एक ब्रिज बना दिया है, जो कि सैटेलाइट इमेजेस से देखा गया है कि ये कंप्लीट हो गया। यहां पर आप देख पाओगे, मैं आपको फिर से दिखाता हूं, ये जो फिंगर एट है इसके ट्वेंटी किलोमीटर ईस्ट पर जो है अगर आप देखेंगे तो ये ब्रिज बनाया गया है और ये ब्रिज इस तरह का कुछ दिखता है। तो ब्रिज क्यों बनाया जा रहा है? इसीलिए बनाया जा रहा है कि कल के डेट में अगर वापस से कुछ भी टेंशन बढ़ता है तो वो अपनी आर्मी को जल्दी से वो इधर साइड में ला सके, जो कि लॉस हुआ था उसको चाइना को। तो देखते हैं इसको लेकर आगे क्या होता है, बट डेफिनेटली ये जो रिपोर्ट है अगेन क्लियरली दर्शाता है कि हमारे जवानों ने डट के फाइट किया था और यहां पर उनके बड़े मात्रा में जो कैजुअलिटीज हैं वो हुई थी। हमारे पास तो जो एक्चुअल नंबर्स था बीस जवानों का वो देश के सामने रख दिया गया था, लेकिन चाइना ने कभी इसको एक्सेप्ट नहीं किया। जाने से पहले क्योंकि हम चाइना वगैरह की बात कर रहे हैं तो आपको पता होगा यहाँ पर हिस्ट्री से क्वेश्चन है कि सेवेंथ सेंचुरी में चाइनीज पिलग्रिम आया था कोई, ठीक है, आप बता सकते हो कौन था वो, नाम क्या था भारत में जो आया था। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.